Hello friends, welcome to my YouTube channel dynamic HVAC. So friends, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर हमारे पास एक Switch है और एक बल्ब है तो उसका कनेक्शन कैसे होता है। I know कि ये बहुत ही सिंपल है, लेकिन ये वीडियो उनके लिए है जो कि अभी नए नए काम सीख रहे हैं या फिर सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए इस वीडियो में यही जानेंगे कि एक Switch से एक बल्ब का कनेक्शन कैसे किया जाता है। तो आइए उस कनेक्शन को देख लेते हैं। तो इसमें क्या है कि हमारे पास एक बल्ब है और एक Switch है, तो इसका हम कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें पावर सप्लाई चाहिए। तो पावर सप्लाई आता है हमारा पोल से, ओके। तो पोल से आता है सीधे हमारा मीटर में, मीटर में फेज़ आ गया, मीटर में फेज़ आ गया, न्यूट्रल आ गया। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद मीटर से आउटपुट होता है। तो आउटपुट में होने के बाद क्या आता है, MCB. तो मीटर से जो आउट होगा वो MCB में आएगा। तो MCB में फेज़ और न्यूट्रल दोनों आ जाते हैं। ये फेज़ और न्यूट्रल दोनों आ गया। उसके बाद यहाँ से सीधा जाता है स्टेबलाइज़र में, हमारा जो घरों में लगा होता है वहाँ पे जाता है। तो यहाँ जो MCB है, MCB से आउटपुट आएगा, फेज़ आ गया, यहाँ से न्यूट्रल आ गया। अब स्टेबलाइज़र से क्या है, स्टेबलाइज़र से आएगा MCB में, जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन board होता है वहाँ का जो MCB होता है उसमें आएगा। तो स्टेबलाइज़र से हमारा फेज़ आया, फेज़ आके कनेक्ट हो गया हमारा इसमें MCB के इनपुट में, न्यूट्रल भी आ गया और न्यूट्रल आके कनेक्ट हो गया ये MCB के इनपुट में। अब जो MCB है यहाँ से आउटपुट निकलेगा, तो इसका हम कनेक्शन करेंगे एक Switch से एक board का। हमारे पास दो, एक फेज़ है और न्यूट्रल है, दोनों का पॉइंट मिल गया। अब इसका कनेक्शन करेंगे। तो फेज़ आया, फेज़ आया, फेज़ Switch में कनेक्ट हो गया। जो Switch है Switch के निचले वाले पॉइंट में कनेक्ट हो गया। ये नीचे वाले Switch में नीचे ही कनेक्ट होता है, ऊपर कनेक्ट नहीं होता है, एक स्टैंडर्ड है। और जब भी हम कंट्रोल करते हैं तो फेज़ को ही कंट्रोल करते हैं, न्यूट्रल हमारा डायरेक्ट होता है, न्यूट्रल को कंट्रोल नहीं किया जाता है। तो फेज़ यहाँ पे आके Switch में इनपुट हो गया। अब यहाँ से आउटपुट निकलेगा, आउटपुट निकला और सीधे हमारा बल्ब में चला गया। तो फेज़ को यहाँ क्या है, फेज़ चला गया Switch के थ्रू हमारा बल्ब में, तो फेज़ को कंट्रोल कर लिया हम। और जो हमारा न्यूट्रल है, न्यूट्रल डायरेक्ट जाएगा हमारा बल्ब में, तो न्यूट्रल यहाँ से डायरेक्ट गया और सीधे बल्ब में कनेक्ट हो जाएगा। तो ये एक Switch से एक बल्ब का कनेक्शन इस तरह से होता है। सो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Thank you.